आजकल सारे ही आईपीओज इतने ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब होने लगे हैं कि उनमें बस एक एप्लीकेशन के साथ अलॉटमेंट मिलना इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा यूनिक पैन नंबर वाली एप्लीकेशन लगाएं, यानी कि अलग अलग इंडिविजुअल्स के demat account से अप्लाई करें और उसके लिए आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के अकाउंट काम में ले सकते हैं। हालांकि ये कोई बहुत बड़ी हिडन ट्रिक तो नहीं है, क्योंकि आजकल ये सबको पता है और हर कोई एक अच्छे IPO में मिनिमम चार पांच एप्लीकेशन तो लगा ही देता है। लेकिन एक बात है जो ज़्यादा लोगों को पता नहीं है, या कहें इसको लेकर कंफ्यूजन बहुत है कि क्या हम माइनर के demat account से यानी अपने बच्चों के demat account से IPO में अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं। देखिए, माइनर पैन कार्ड तो बनता है, बैंक अकाउंट भी ओपन होता है और demat account भी। I guess ये बात तो आप सबको पता है। रही बात IPO में अप्लाई करने की, तो इसका वन लाइन आंसर तो ये है कि हम माइनर के demat account से IPO में अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ इतना जान लेना आपके लिए काफ़ी नहीं है, क्योंकि इसमें कॉम्प्लिकेशंस बहुत हैं। और अगर मैं आपको सही बताऊं तो इस पूरे प्रोसेस को समझने के लिए मुझे भी काफ़ी रिसर्च करनी पड़ी है। अब मेरे पास कोई माइनर अकाउंट तो नहीं है और ना ही मेरे घर में कोई छोटा बच्चा है जिसका मैं अकाउंट ओपन कर सकूं, तो ये सब मैं प्रैक्टिकल करके तो नहीं देख पाया और ना ही आपको दिखा पाऊंगा। But I will try my best कि मुझे जितना समझ आया है उतना मैं आपको अच्छे से ईजी लैंग्वेज में समझा पाऊँ। तो देखिए, सबसे पहले तो ज़्यादातर स्टॉक ब्रोकर्स माइनर्स के लिए demat account तो ओपन करते हैं बट ट्रेडिंग अकाउंट प्रोवाइड नहीं करते। यानी हम minor demat account में शेयर्स खरीद या बेच नहीं सकते। उन्हें या तो बस IPO के थ्रू शेयर्स मिल सकते हैं या फिर जो पेरेंट्स हैं या माइनर का जो भी गार्जियन है वो एज ए गिफ्ट माइनर के demat account में शेयर्स ट्रांसफर कर सकता है। और अगर उन शेयर्स को सेल करना हो तब भी यही सेम प्रोसेस है। माइनर के demat account से दोबारा शेयर्स गार्जियन के demat account में ट्रांसफर करने होते हैं, क्योंकि माइनर्स के लिए बाइंग या सेलिंग अलाउड नहीं है। अब सपोज आपके पास ज़ेरोधा में एक minor demat account है, तो आपको सबसे पहले तो माइनर और उसके गार्जियन दोनों के पैन कार्ड के साथ उस अकाउंट में केवाईसी कंप्लीट करनी होगी, यानी कि डबल केवाईसी की रिक्वायरमेंट होगी। फिर उस अकाउंट से IPO में अप्लाई करने के लिए आपको पहले तो minor demat account को गार्जियन के ट्रेडिंग अकाउंट यानी मदर या फादर के ट्रेडिंग अकाउंट से लिंक करना है और इसके लिए आप अपने ब्रोकर को कॉल करके पूछ सकते हैं, वो आपकी हेल्प कर देंगे। फिर आपने जो ट्रेडिंग अकाउंट लिंक किया है उसमें माइनर के बैंक अकाउंट को ऐड करना है। एक बार दोबारा मैं आपको बता देता हूँ, माइनर के demat account में गार्जियन के ट्रेडिंग अकाउंट को लिंक करना है और उस ट्रेडिंग अकाउंट में माइनर के बैंक अकाउंट नंबर ऐड करने हैं। तो पहला और सबसे जरूरी स्टेप तो यही है। अब देखिए, जो पंद्रह साल से कम की उम्र के बच्चे हैं उन्हें कोई बैंकिंग सर्विस नहीं दी जाती है। हाँ, अगर एज पंद्रह साल से ज़्यादा है तब तो फिर भी आप यूपीआई के थ्रू IPO में अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन पंद्रह साल से कम की उम्र वालों के लिए नेट बैंकिंग ही इकलौता ऑप्शन है। और इसी में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन है, क्योंकि बैंकिंग रूल्स के अकॉर्डिंग आप माइनर के demat account में नेट बैंकिंग यूज़ नहीं कर सकते। तो फिर वहाँ आपको अपनी कस्टमर आईडी यूज़ करनी है और IPO एप्लीकेशन में माइनर के demat account नंबर डालकर आप सक्सेसफुली IPO में अप्लाई कर पाएंगे। और क्योंकि वहाँ आपका ट्रेडिंग अकाउंट ऐड किया हुआ है तो एप्लीकेशन रिजेक्ट भी नहीं होगी। हालांकि बहुत कम ऐसे बैंक्स हैं जिनकी नेट बैंकिंग के थ्रू आप अपनी कस्टमर आईडी यूज़ करके माइनर के demat account में एक्सेस कर पाएँ।
एक नाम जो मैंने हर एक आर्टिकल में पढ़ा है वो है HDFC bank. हालांकि मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप माइनर का अकाउंट ओपन करने से पहले एक बार बैंक वालों से बात करके ये चीज़ कंफर्म ज़रूर कर लें, क्योंकि मुझे ऐसी बहुत सारी क्वेरीज मिली है जहां लोग बैंकिंग पोर्टल पर जैसे ही माइनर की डेट ऑफ बर्थ मेंशन करते हैं उन्हें IPO में अप्लाई करने का ऑप्शन ही नहीं मिलता। इसलिए बैंक वालों से बात करना ज़रूरी है और हो सके तो सीधा मैनेजर से बात करिए, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में आपको हर कोई नहीं बता पाएगा। इवन हो सकता है कि मैनेजर भी ना बता पाए, तो ऐसे में आप बैंक के हेल्पलाइन नंबर पर बात कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस तो हुआ उन ब्रोकर्स के लिए जो माइनर का ट्रेडिंग अकाउंट ओपन नहीं करते, लेकिन कुछ ऐसे भी स्टॉक ब्रोकर्स हैं जो demat account के साथ साथ ट्रेडिंग अकाउंट भी अलाउ करते हैं, लेकिन सिर्फ इक्विटी ट्रेड्स के लिए, यानी आप उसमें इंट्राडे या एफ एंड ओ नहीं कर पाएंगे। मोस्टली जितने भी डिस्काउंट ब्रोकर्स हैं जैसे ज़ेरोधा है, Upstox है या फिर एंजल वन और ग्रो, वो ट्रेडिंग अकाउंट ओपन नहीं करते हैं। लेकिन कुछ फुल टाइम ब्रोकर हैं जो डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट दोनों ओपन करते हैं, तो उनमें IPO apply करने के लिए बाकी का पूरा प्रोसेस तो सेम ही है, बस माइनर के demat account में पेरेंट्स का ट्रेडिंग अकाउंट ऐड करने वाला जो स्टेप है उससे आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ माइनर के पास ऑलरेडी एक ट्रेडिंग अकाउंट है। बाकी तो आपको वही एस एप्लीकेशन ही लगानी है, यानी नेट बैंकिंग के थ्रू ही अप्लाई करना है और कोई ऑप्शन नहीं है। हालांकि अगेन मैं आपको ये कह रहा हूँ कि इस पूरे प्रोसेस का मुझे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बिल्कुल भी नहीं है, तो honestly I am not sure कि मैंने आपको जो प्रोसेस बताया है वो हंड्रेड परसेंट सही है भी या फिर नहीं। हो सकता है कि मैंने कोई स्टेप मिस कर दिया हो, लेकिन हाँ बेसिक प्रोसेस तो यही है। इसके बाद भी अगर आप कहीं अटक जाते हैं तो आप अपने स्टॉक ब्रोकर या फिर बैंकिंग पर्सन से बात करके उनकी हेल्प ले सकते हैं। और हाँ, अगर आप में से किसी को इसका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है या फिर मैंने जितना बताया है उसमें आपके पास कुछ एड ऑन करने को है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और हाँ, Telegram चैनल का लिंक, मेरे WhatsApp नंबर और नया demat account ओपन करने का लिंक, ये सब भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहीं अगर आपको IPO में HNI Category और शेयरहोल्डर्स कैटेगरी के बारे में डिटेल में जानना है तो आप मेरे ये वाले वीडियोस देख सकते हैं। हमारी फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।